Hello students, welcome back again. आज हम लोग एक और डीपीपी को डिस्कस करने वाले हैं। आज जो हम लोग डीपीपी डिस्कस करेंगे that is Chordata part 1। Chordata का जो पार्ट 1 है वो हम लोग डिस्कस करेंगे, राइट। तो सबसे पहले देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1। सबसे पहले क्या देखेंगे? सबसे पहले देखेंगे क्वेश्चन नंबर 1, राइट। क्वेश्चन नंबर 1 में क्या बोला है कि आक्रेनिएटा इंक्लूड्स, मतलब इनमें से, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा है जो आक्रेनिएटा है। सबसे पहले बताओ आक्रेनिएटा कहाँ, मतलब क्या है? आक्रेनिएटा का मतलब क्या है? आक्रेनिएटा का मतलब क्या है? आक्रेनिएटा का मतलब होता है cranium is absent. Cranium, cranium जो है वो क्या होता है? वो एब्सेंट होता है। क्रेनियम को और क्या बोला जाता है? क्रेनियम को बोला जाता है ब्रेन बॉक्स। क्या बोला जाता है? ब्रेन बॉक्स भी बोला जाता है। तो आक्रेनिएटा क्या है? आक्रेनिएटा एक सब ग्रुप है। आक्रेनिएटा क्या है? आक्रेनिएटा एक सब ग्रुप है, राइट। और ये सब ग्रुप किसके अंदर आता है? ये आता है फाइलम Chordata के अंदर। किसके अंदर आता है? फाइलम Chordata के अंदर। पहले होता है फाइलम Chordata. फाइलम Chordata को हम लोग दो सब ग्रुप में डिवाइड करते हैं। एक में आता है आक्रेनिएटा, दूसरे में आता है क्रेनिएटा। आक्रेनिया को फर्दर हम लोग अगर डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? यूरोकॉर्डेटा एंड सेफालोकॉर्डेटा। आक्रेनिएटा को अगर फर्दर हम लोग डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? यूरोकॉर्डेटा एंड सेफालोकॉर्डेटा। यही हमने पढ़ा था, राइट। और आक्रेनिएटा को और क्या कहा जाता है? आक्रेनिएटा को प्रोटोकॉ-, प्रोटोकॉर्डेटा भी कहा जाता है, प्रोटोकॉर्डेट, प्रोटोकॉर्डेटा भी कहा जाता है, राइट। और क्रेनियाटा को क्या कहा जाता है? क्रेनियाटा को कहा जाता है यूकॉर्डेटा, राइट। तो अब ऑप्शन देखते हैं क्या दिया गया है। यूरोकॉर्डेटा, यस, आक्रेनिया के अंदर यूरोकॉर्डेटा आएगा, true. Acraniata includes Protochordata, yes, Acraniata includes Protochordata because Acraniata के ही और एक नाम है प्रोटोकॉर्डेटा, राइट। तो ये भी आ जाएगा। थर्ड क्या दिया है? सेफालोकॉर्डेटा, यस, सेफालोकॉर्डेटा भी आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा option 4, that is all of this, right. क्या हो जाएगा राइट आंसर? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4। ये सब हमने पढ़ा है, ये सब कुछ हमने बोर्ड वर्क में किया था, राइट, अगर आपको याद है तो। चलो इसको मिटा देते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। यूरोकॉर्डेटा और ट्यूनिकेटा, यस, यूरोकॉर्डेटा को ट्यूनिकेटा भी कहा जाता है, राइट, is क्या है? फाइलम है, सब ग्रुप है, सब फाइलम है या क्लास है? तो फिर से इसको देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2 को। फाइलम का नाम क्या था? फाइलम क्या था? फाइलम था Chordata.
Chordata, right. अगर फाइलम, मैंने क्या बोला था, मैंने जब मैंने जिस, जिस, जिस दिन मैंने इसको बोर्ड वर्क किया था उस दिन मैंने बार-बार कहा था कि किसको फाइलम कहा रहा कहा जा रहा है, किसको सब ग्रुप कहा जा रहा है, किसको सब फाइलम कहा जा रहा है, ये सब बहुत अच्छे से याद रखना बिकॉज इससे क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो देखा कैसे क्वेश्चंस बन रहे हैं इस पे। तो फाइलम क्या था, Chordata. जब हम लोगों ने Chordata को डिवाइड किया तो हमें क्या मिला, दो सब ग्रुप मिला। क्या मिला, सब ग्रुप, सब ग्रुप मिला। सब ग्रुप वन क्या था, सब ग्रुप वन के अंदर क्या आता था, सब ग्रुप वन, और यहाँ आता था सब ग्रुप टू। सब ग्रुप वन के अंदर आता है आक्रेनिएटा, आक्रेनिएटा, और सब ग्रुप टू के अंदर आता है क्रेनिएटा, यही था ना। फिर सब ग्रुप वन को अगर फर्दर हम लोग डिवाइड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, सब फाइलम मिलेगा। क्या मिलेगा, सब फाइलम मिलेगा। क्या क्या मिलेगा, यूरोकॉर्डेटा मिलेगा और हमें मिलेगा सेफालोकॉर्डेटा। क्या मिलेगा, यूरोकॉर्डेटा और सेफालोकॉर्डेटा हमें मिलेगा। तो यूरोकॉर्डेटा और सेफालोकॉर्डेटा क्या है, यूरोकॉर्डेटा और सेफालोकॉर्डेटा नथिंग बट आपका सब फाइलम है, राइट। क्या हो जाएगा, सब फाइलम हो जाएगा। तो which of the option is correct, option three is the correct answer. क्या हो जाएगा, option three is the correct answer. Clear. चलो, मेरा जो एसी है आज बहुत अच्छे से काम नहीं कर रहा है, इसी वजह से बहुत ज्यादा मुझे पसीना आ रहा है। चलो क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या बोला गया है, which of the following statement is totally wrong about the occurrence of notochord, right, about the occurrence of notochord. पहला ऑप्शन देखते हैं, it is absent throughout the life in humans from the very beginning. क्या ये सच है? क्या ह्यूमंस में, ह्यूमंस किसके अंदर आते हैं, ह्यूमंस आते हैं मैमिलिया के अंदर। मैमिलिया किसके अंदर आता है, मैमिलिया आता है वर्टिब्रेटा के अंदर। तो क्या वर्टिब्रेटा में पहले से ही फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग क्या नोटोकॉर्ड एब्सेंट होता है? नहीं। जब एम्ब्रियोनिक स्टेज होता है तब नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है, जब एडल्ट हो जाता है वर्टिब्रेट्स तो क्या होता है, एडल्ट में वो नोटोकॉर्ड रिप्लेस्ड हो जाता है। किससे रिप्लेस्ड हो जाता है, वो रिप्लेस्ड हो जाता है वर्टिब्रल कॉलम से, राइट। तो option one is the incorrect one, option one जो है ये इनकरेक्ट है। ऑप्शन टू देखते हैं, it is present throughout the life in amphioxus. Yes, amphioxus का और क्या, और क्या कहा जाता है, एम्फिऑक्सियस को कहा जाता है ब्रैंकियोस्टोमाटा, ब्रैकियोस्टोमाटा भी कहा जाता है, राइट। तो it is absent, is it, it is present throughout the life in amphioxus, yes it is correct. Option three देखते हैं। ऑप्शन थ्री था it is present only in larval tail in ascidians, yes it is correct. And option four क्या था, it is replaced by vertebral column in adult frog, yes adult frog जो है किसके अंदर आता है, फ्रॉग जो है आपका अ, एक minute, it is replaced by adult frog जो है आपका, अ, वर्टिब्रेटा के अंदर आता है। और वर्टिब्रेटा में क्या होता है कि एडल्ट में जो नोटोकॉर्ड है वो रिप्लेस्ड हो जाता है। किससे रिप्लेस्ड हो जाता है? वो रिप्लेस्ड हो जाता है आपका वर्टिब्रल कॉलम से। तो ऑप्शन 4 भी करेक्ट है। तो इनकरेक्ट हो जाएगा option 1। Option 1 is totally wrong, right? Option 1 is totally wrong because humans किसके अंदर आते हैं? वर्टिब्रेट्स के अंदर। और वर्टिब्रेट्स में क्या होता है? एम्ब्रियोनिक स्टेज में जो है नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है। एम्ब्रियोनिक स्टेज में वर्टिब्रेटा में नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है, लेकिन एडल्ट जब हो जाता है तब वो नोटोकॉर्ड रिप्लेस्ड हो जाता है किससे? वर्टिब्रल कॉलम से। किससे रिप्लेस्ड हो जाता है? वर्टिब्रल कॉलम से। चलो, tick the odd, odd one, tick the odd one. Question number 5, tick the odd one. Option 1 Ascidia. Ascidia किसके अंदर आता है बोलो? यूरोकॉर्डेटा के अंदर, यूरोकॉर्डेटा के अंदर। ऑप्शन 2 साल्पा, साल्पा किसके अंदर आता है? ये भी यूरोकॉर्डेटा के अंदर आता है, राइट। ऑप्शन 3 क्या है? ब्रैंकियोस्टोमाटा, ब्रैंकियोस्टोमाटा ऑप्शन 3 किसके अंदर आता है? ब्रैंकियोस्टोमाटा सेफालोकॉर्डेटा के अंदर आता है। किसके अंदर आता है? सेफालोकॉर्डेट्स के अंदर आता है, राइट। और ऑप्शन 4 देखते हैं। ऑप्शन 4 में क्या दिया है? डोलियोलम। डोलियोलम किसके अंदर आता है? डोलियोलम भी आपके यूरोकॉर्डेट्स के अंदर ही आता है। तो ये तीन एक जैसे हैं, तीनों ही आपके यूरोकॉर्डेट्स में आता है। सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन 3 जो है बैंकियोस्टोमाटा, ये आपका सेफेलोकॉर्डेट्स के अंदर आता है। ये किसके अंदर आता है? ये आता है सेफालोकॉर्डेटा के अंदर। तो tick the odd one, odd one क्या हो जाएगा? Option 3 is the odd one. इसी वजह से मैं कहता हूं कि हमेशा जो एग्जाम्पल्स दिए गए हैं वो एग्जाम्पल्स को बहुत अच्छे से याद रखना। अगर मुझे याद ही नहीं होता कि ये एग्जाम्पल्स किसके अंदर आते हैं तो मैं ये नहीं बता पाता कि ये यूरोकॉर्डेटा है, ये यूरोकॉर्डेटा है, ये सेफेलोकॉर्डेटा है और यूरो, ये भी यूरोकॉर्डेट है, ये बता नहीं पाता, राइट। तो इसी वजह से मैं कहता हूं कि हमेशा एग्जाम्पल्स को बहुत अच्छे से याद करना होता है। क्वेश्चन नंबर 5, चलो क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। Vertebral column is derived from, vertebral column कहाँ से आया है? वर्टिब्रल कॉलम कहाँ से आता है? वर्टिब्रल कॉलम नोटोकॉर्ड से आता है, राइट। क्वेश्चन नंबर 6 को अगर देखेंगे तो क्या होता है कि एम्ब्रायोनिक स्टेज में वर्टिब्रेटा में क्या होता है? वर्टिब्रेटा, वर्टिब्रेटा में क्या होता है, जब एम्ब्रायोनिक स्टेज होता है, एम्ब्रायोनिक स्टेज, एम्ब्रायोनिक स्टेज में क्या होता है, एम्ब्रायोनिक स्टेज में आपका जो है नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है, नोटोकॉर्ड जो है वो प्रेजेंट होता है, नोटोकॉर्ड प्रेजेंट। लेकिन जब ये एम्ब्रायोनिक स्टेज से एडल्ट बन जाता है तो क्या होता है कि notochord is replaced by, notochord जो है, notochord replaced by, notochord replaced by what? Notochord replaced by vertebral column, vertebral column, right. तो नोटोकॉर्ड जो है वो किससे रिप्लेस हो रहा है? वो replace by the vertebral column. तो यहाँ पे क्या पूछा गया कि vertebral column is derived from, तो vertebral column is derived from nothing but the notochord, right. क्योंकि एम्ब्रायोनिक स्टेज में क्या था? नोटोकॉर्ड प्रेजेंट था, और जैसे ही एडल्ट हुआ वो क्या हुआ? नोटोकॉर्ड जो है replaced by the vertebral column, right. ये किसमें होता है? ये होता है वर्टिब्रेटा में। किसमें होता है? ये होता है आपके वर्टिब्रेटा में। तो ऑप्शन सिक्स का हो जाएगा ऑप्शन थ्री। क्या हो जाएगा? हो जाएगा option three is the right answer. Clear? चलो चलो क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। Which of the following is not a characteristic feature of all chordates? Okay, which of the following is not a characteristic feature of all chordates? That is question number seven. One, क्या दिया गया है? A diaphragm separating the thorax from abdomen, right? ये हम तब ये हमको पता चलेगा जब हम लोग ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ेंगे, तब हमें ये सब चीजें पता चलेगी कि डायफ्राम, डायफ्राम किसे कहा जाता है, थोरैक्स क्या है, एब्डोमेन क्या है, राइट। ये हमें तब डिटेल में पता चलेगा। तो क्या ये हर एक कॉर्डेट्स का फीचर है? मुझे नहीं लगता कि ये हर एक कॉर्डेट का फीचर है। और a diaphragm separating the thorax from the abdomen, मुझे लगता है ये एक ह्यूमन का नेचर है, ह्यूमन का ही इसमें पाया जाता है, और मुझे नहीं लगता कि हर एक कॉर्डेट्स में ये फीचर देखा जाता है। तो ऑप्शन वन को क्वेश्चन मार्क लेके रख देते हैं। ऑप्शन टू देखते हैं क्या दिया गया, presence of coelom, yes true coelom present होता है कॉर्डेट्स में, हर एक कॉर्डेट्स में। ऑप्शन थ्री देखते हैं, pharyngeal gill slits in the early embryonic stage, yes क्या होता है कि जो कॉर्डेट्स होते हैं उनमें जो फेरेंजियल गिल स्लिट्स होते हैं वो अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में ही देखे जाते हैं। और कुछ कुछ हायर कॉर्डेट्स में क्या होता है, कुछ कुछ हायर कॉर्डेट्स में वो फेरेंजियल गिल स्लिट्स एडल्ट जब होते जाते हैं तब वो नहीं देखा जाता है। तो ऑप्शन टू भी ऑप्शन थ्री भी करेक्ट आंसर है। ऑप्शन फोर देखते हैं क्या दिया है, डोर्सल नर्व कॉर्ड, यस हमारा जो नर्व कॉर्ड है कैसे है, वेंट्रल है, नहीं हमारा नर्व कॉर्ड क्या है, डोर्सल है, राइट, क्लियर, डोर्सल है, राइट। तो two three and four correct answer, तो option one is the incorrect answer. तो हमें, हमने ऑप्शन वन में क्या क्वेश्चन मार्क देके रख दिया था, फिर हमने क्या देखा, फिर हमने देखा ऑप्शन टू भी सही है, ऑप्शन थ्री भी सही है और ऑप्शन फोर भी सही है। तो हमारा जो क्वेश्चन मार्क था कि ये हो सकता है, ये कंफर्म हो गया कि हाँ ये इनकरेक्ट आंसर है। क्लियर? चलो Which of the following structure is present in adult vertebrates? इसमें से कौन सा ऐसा स्ट्रक्चर है जो सिर्फ और सिर्फ एडल्ट वर्टिब्रेट्स में ही देखे जाते हैं, राइट। क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। Adult vertebrates, adult vertebrates, adult, adult vertebrates में ही देखे जाते हैं। ऑप्शन 1 देखते हैं। ऑप्शन 1 क्या दिया गया है? Dorsal tubular nerve cord. Yes, हमारा जो नर्व कॉर्ड होता है एडल्ट वर्टिब्रेट्स में वो कैसा होता है? वो डोर्सल होता है। ट्यूबुलर मतलब ट्यूबुलर यानी हॉलो, ट्यूब लाइक। ट्यूब कैसा होता है? ट्यूब ऐसा होता है, ट्यूब कुछ ऐसा होता है, और ट्यूब मतलब इसका जो अंदर का पोर्शन है वो कैसा होगा? वो हॉलो होगा, राइट। तो डोर्सल ट्यूबुलर होता है, dorsal and tubular hollow and single nerve cord, right. तो ऑप्शन 1 इज करेक्ट आंसर। चलो ऑप्शन 2 देखते हैं। रेनल पोर्टल सिस्टम, मुझे नहीं लगता ये होगा। फेरेंजियल गिल स्लिट्स, एडल्ट वर्टिब्रेट्स में जो फेरेंजियल गिल स्लिट्स है वो रिप्लेस्ड हो जाते हैं, राइट। हायर एडल्ट वर्टिब्रेट्स में क्या होता है कि फेरेंजियल गिल स्लिट्स जो है वो रिप्लेस्ड हो जाते हैं, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। ऑप्शन 4 क्या है? ऑप्शन 4 दिया है नोटोकॉर्ड। एडल्ट वर्टिब्रेट्स में नोटोकॉर्ड तो होते ही नहीं है, notochord is replaced by what? Vertebral column. तो क्या हो जाएगा? Dorsal tubular nerve cord is the right answer. क्या हो जाएगा? Option 1 is the right answer. क्या हो जाएगा? Option 1 is the right answer. Clear? चलो क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं। Correct statement with respect to the diagram. सबसे पहले बताओ कि ये जो डायग्राम है किसका डायग्राम है? ये Chordata का डायग्राम है, राइट। ये डायग्राम हमने ड्रॉ किया था, हम लोग ये डायग्राम जो है ये हॉरिजॉन्टली दिया गया है, लेकिन ये डायग्राम को हमने कैसे ड्रॉ किया था? वर्टिकली ड्रॉ किया था, ताकि हमको डोर्सल और वेंट्रल और डोर्सल दोनों हमें अच्छे से पता चले कि डोर्सल साइड कौन सा है, वेंट्रल साइड कौन सा है, राइट। याद आया? एक बार देख लेना नोट से, ठीक है। चलो सबसे पहले दिया गया गैंग्लियोनेटेड नर्व कॉर्ड, मुझे नहीं पता गैंग्लियोनेटेड नर्व कॉर्ड होता है कि नहीं, question mark. Solid ventral nerve cord, हमारा जो नर्व कॉर्ड है ये वेंट्रल तो होता है, दैट इज ट्रू, वेंट्रल होता है, लेकिन सॉलिड नहीं होता, हॉलो होता है। तो option 2 is the incorrect. Option 3 देखते हैं, dorsal hollow nerve cord, dorsal yes, dorsal and hollow nerve cord yes, तो option 3 is the correct answer. तो ऑप्शन 1 भी इनकरेक्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली, बिकॉज करेक्ट आंसर हमें मिल गया, that is option 3। Option 4 देखते हैं कि पेयर्ड नर्व कॉर्ड, नहीं, नर्व कॉर्ड सिंगल होता है, सिंगल नर्व कॉर्ड प्रेजेंट होता है, तो ये भी नहीं होगा। आपको अगर आप अच्छे से डायग्राम को देखेंगे और डायग्राम अगर आपको याद है तो डायग्राम में क्लियरली जो नर्व कॉर्ड है ये हॉलो भी दिख रहा है और ये सिंगल भी दिख रहा है, राइट, और ये आपका डोर्सल भी दिख रहा है, क्योंकि डोर्सल और वेंट्रल दोनों पार्ट में हम लोगों ने अच्छे से डिवाइड किया था जब हमने डायग्राम को ड्रॉ किया था। इसी वजह से मैं कहता हूँ कि जब हम लोग डायग्राम को ड्रॉ करते हैं तो मेरे साथ साथ आप भी डायग्राम को ड्रॉ कीजिए, क्योंकि डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाएँगे तो आपको करने में आसानी होगी, राइट। चलो तो option one automatically correct incorrect हो जाएगा। क्यों? बिकॉज हमें करेक्ट आंसर मिल गया है, that is option three. Clear? चलो क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। Which of the following is a chordate feature not shared by the non chordates? Okay, इसमें बोला गया है कि ऐसा कौन सा कॉर्डेट्स फीचर है जो नॉन कॉर्ड्स, नॉन कॉर्डेट्स जो है वो दिखाते ही नहीं है। नंबर वन ट्रिप्लोब्लास्टिक, क्या नॉन कॉर्डेट ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं होते? बिल्कुल होते हैं, तो ये भी नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन क्या है? नोटोकॉर्ड। क्या नोटोकॉर्ड कॉर्डेट्स में, नॉन कॉर्डेट्स में नोटोकॉर्ड देखे जाते हैं? किसी भी स्टेज में नॉन कॉर्डेट में नोटोकॉर्ड देखे जाते हैं? बिल्कुल नहीं देखे जाते। तो option two is the, option two is the correct answer, because notochord जो है वो सिर्फ और सिर्फ कॉर्डेट्स में देखे जाते हैं, कोई भी नॉन कॉर्डेट्स में नोटोकॉर्ड नहीं देखे जाते, राइट। कोई भी नॉन कॉर्डेट्स में नोटोकॉर्ड नहीं देखे जाते। आपको शायद कंफ्यूजन हो सकता है कि सर हेमिकॉर्डेट में तो स्टोमोकॉर्ड देखा जाता है, लेकिन स्टोमोकॉर्ड जो है वो नोटोकॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर है, ना कि नोटोकॉर्ड। अगर वो नोटोकॉर्ड होता तो हम लोग हेमिकॉर्डेटा को कॉर्डेट्स के अंदर रखते हैं, ना कि हेमिकॉर्डेटा में। वो स्टोमोकॉर्ड जो है that is notochord like structure, not notochord. Clear है? चलो तो option two is the correct answer. Option three देखते हैं, true coelom. Yes, true coelom chordates और नॉन कॉर्डेट्स दोनों में पाए जाते हैं, तो ये भी नहीं होगा। Bilateral symmetry, yes, bilateral symmetry जो है ये कॉर्डेट्स और नॉन कॉर्डेट्स दोनों में देखे जाते हैं, तो ये भी नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। क्या हो जाएगा? Option two is the correct answer. Clear? Option two is the correct answer. Question number eleven देखते हैं। Okay, the correct classification of the diagram. सबसे पहले बताओ ये डायग्राम है किसका? ये डायग्राम है एस्किडिया का। ये डायग्राम किसका है? एस्किडिया का। एस्किडिया किसके अंदर आता है? एस्किडिया आता है सब फाइलम, सब फाइलम यूरोकॉर्डेटा के अंदर। किसके अंदर आता है? यूरोकॉर्डेटा के अंदर। यूरोकॉर्डेटा किसके अंदर आता है? यूरोकॉर्डेटा आता है सब ग्रुप, सब ग्रुप किसके अंदर? सब ग्रुप आपका आक्रेनिएटा, आक्रेनिएटा या इसे प्रोटोकॉर्डेटा भी कहा जाता है, प्रोटोकॉर्डेटा।
Chordata भी कहा जाता है। और ये किसके अंदर आता है? ये आता है फाइलम, फाइलम Chordata के अंदर। किसके अंदर? फाइलम Chordata के अंदर। तो सबसे पहले आ जाएगा Chordata, Chordata से हम लोग कहाँ पहुंच जाएंगे? प्रोटोकॉर्डेटा, और प्रोटोकॉर्ड से हम लोग कहाँ पहुंच जाएंगे? यूरोकॉर्डेटा, राइट। तो क्या हो जाएगा ऑप्शन, क्या हो जाएगा? देखो Chordata से प्रोटोकॉर्डेटा ऑप्शन 1, 2 और 4 हो सकता है। प्रोटोकॉर्डेटा से Vertebrata no, Cephalochordata no, Urochordata yes, तो हो जाएगा ऑप्शन 4। क्या हो जाएगा? हो जाएगा आपका option 4। Option 4 is the right answer, right. क्योंकि हम लोग फाइलम Chordata के अंदर क्या आता है? सब ग्रुप आक्रेनिएटा या प्रोटोकॉर्डेटा आता है। प्रोटोकॉर्डेटा के अंदर सब फाइलम आता है यूरोकॉर्डेटा। क्लियर है? तो इसी वजह से मैं कहता हूँ कि ये जो फ्लो चार्ट है, ये जो डायग्राम्स है, ये जो सब ग्रुप सब फाइलम, ये सारी जो चीज़ें हैं, इसको अच्छे से याद रखना, because ये सारे के सारे कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। आप ये नहीं कह सकते कि एनसीईआरटी के बाहर एक क्वेश्चन दे दिया गया है, नो, ये सारे के सारे जो क्वेश्चन है एनसीईआरटी के अंदर वाले क्वेश्चन है, लेकिन कॉन्सेप्चुअल है। और यहीं पे आपके सिली मिस्टेक्स होने की चांसेस या प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा होती है। तो इसी वजह से मैं कहता हूँ कि इनको अच्छे से पढ़िएगा। क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं, which type of circulatory system shown by Urochordata. तो ये एक इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा। मैं स्टार दे देता हूँ कि यूरोकॉर्डेट्स में जो है, यूरोकॉर्डेटा में जो है, यूरोकॉर्डेटा में क्या होता है? यूरोकॉर्डेटा में ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम देखा जाता है। क्या देखा जाता है? Open circulatory system, open circulatory system देखा जाता है। ये एक इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन है, तो इसको याद रखिएगा। तो क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3। क्या हो जाएगा? हो जाएगा option 3, right. Question number 13 देखते हैं। Question number 13, all of them are characteristics of urochordate except neural gland as excretory organ. मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता, क्वेश्चन मार्क दे दो। मतलब इनमें से कौन यूरोकॉर्डेट का कैरेक्टर नहीं है? ऑप्शन 2 देखते हैं, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, ये यस अभी देखा हमने, ये होगा। ऑप्शन 3 देखते हैं, cranium is absent, yes cranium is absent, true, ये भी सही है।
ऑप्शन 4 देखते हैं, development is direct, development is direct, तो क्या हो जाएगा? Option 4 is the incorrect one. Option 1 भी करेक्ट है, 2 भी करेक्ट है और 3 भी करेक्ट है, लेकिन ऑप्शन 4 जो है वो इनकरेक्ट है। कैसे पता चला इनकरेक्ट है? क्योंकि यहाँ देखा, देखो दिया क्या गया है कि development is direct. Direct development का मतलब क्या होता है? डायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब होता है कि कोई भी लार्वल स्टेज प्रेजेंट नहीं होगा। डायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है कि कोई भी लार्वल स्टेज जो है वो प्रेजेंट नहीं होगा। लेकिन अगर आपको यूरोकॉर्डेट्स का कैरेक्टर आपको याद है तो वहां हमने क्या लिखा था कि वहां हमने ये लिखा था कि यूरोकॉर्डेट, यूरोकॉर्डेट्स जो होते हैं उनका जो नोटोकॉर्ड होता है वो लार्वा के स्टेल में प्रेजेंट होता है। यूरोकॉर्डेट्स में क्या होता है, यूरोकॉर्डेटा में क्या होता है, यूरोकॉर्डेटा में जो नोटोकॉर्ड है, जो नोटोकॉर्ड है वो कहाँ प्रेजेंट है, वो लार्वा के टेल में प्रेजेंट है, लार्वा के टेल में प्रेजेंट है। इसका मतलब क्या है, लार्वा के टेल में अगर प्रेजेंट है नोटोकॉर्ड, इसका मतलब है लार्वल स्टेज प्रेजेंट है। अगर लार्वल स्टेज है तो क्या डेवलपमेंट डायरेक्ट हो सकता है? कभी नहीं हो सकता। अगर लार्वल स्टेज प्रेजेंट है तो इसका मतलब है कि डेवलपमेंट जो है वो कैसा होगा, वो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होगा। वो कैसा होगा, वो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होगा। इस क्वेश्चन को भी आप जरूर स्टार दीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि यूरोकॉर्डेटा में जो नोटोकॉर्ड है वो कहाँ प्रेजेंट होता है, वो लार्वा के टेल में प्रेजेंट होता है। इसका मतलब लार्वल स्टेज प्रेजेंट है, और अगर लार्वल स्टेज प्रेजेंट है इसका मतलब है डेवलपमेंट डायरेक्ट कैसे हो सकता है, नहीं हो सकता, because direct development का मतलब होता है कि लार्वल स्टेज प्रेजेंट नहीं होगा। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, जो डेवलपमेंट होगा वो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होगा। तो option 4 is the incorrect answer, option 4 is the incorrect answer. जिस क्वेश्चंस को मैं स्टार देता हूँ उस क्वेश्चंस को आप कॉपी में भी, आ, उसको, आ, लिख सकते हैं, because, आ, आ, इससे क्या होता है, इससे चीज़ें रिविजन करने में आसानी होती है। तो जो क्वेश्चंस में मैं स्टार देता हूँ उस क्वेश्चन का जो आंसर है, वह जो फॉर्मेट है, उस क्वेश्चंस को आप उठा के जहाँ अपना, अपने यूरोकॉर्डेटा लिखा है वहाँ आप इसको लिख सकते हैं। तो क्या होगा, रिवीजन के टाइम वो चीज़ें आपके दिमाग में रह जाएगी। ठीक है, तो ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 क्या दिया गया है, in which of the following notochord is present in embryonic stage, in which of the following notochord is present in embryonic stage. इस क्वेश्चन को बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन है, इसको अच्छे से स्टार देके समझ के इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। क्या पूछा गया कि which of the following notochord is present in embryonic stage, मतलब इनमें से कौन है जहां पे नोटोकॉर्ड जो है वो एम्ब्रायोनिक स्टेज में प्रेजेंट होगा। तो सबसे पहला दिया गया ऑल कॉर्डेट्स, क्या ऑल कॉर्डेट्स सही होगा? हाँ, ऑल कॉर्डेट्स सही होगा। नॉन कॉर्डेट्स, नॉन कॉर्डेट्स में नोटोकॉर्ड होते ही नहीं, तो काट दिया मैंने। ऑप्शन थ्री देखते हैं, ऑप्शन थ्री क्या दिया गया है? सम कॉर्डेट्स में, क्या सम कॉर्डेट्स में होता? नहीं। क्या ऑप्शन फोर वर्टिब्रेट्स होंगे? ये भी नहीं। सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन नंबर वन होगा। क्यों क्वेश्चन नंबर वन होगा? देखो क्वेश्चन को से अच्छे से क्वेश्चन को समझने की कोशिश करो। इसमें दिया गया है in which of the following notochord is present in embryonic stage. अब अगर हम देखेंगे कॉर्डेट्स को, तो कॉर्डेट्स को हम लोग किन कितने कैटेगरी में डिवाइड करते हैं? दो कैटेगरी में, एक होता है प्रोटोकॉर्डेट और एक होता है आपका, अ, यूकॉर्डेट। प्रोटोकॉर्डेट के अंदर कौन आता है? यूरोकॉर्डेटा एंड सेफालोकॉर्डेटा। और, अ, यूकॉर्डेटा के अंदर कौन आता है? आपका वर्टिब्रेटा, राइट। अब अगर हम बात करें यूरोकॉर्डेट की, तो यूरोकॉर्डेट का जो लार्वा होता है, लार्वा यानी एम्ब्रायोनिक स्टेज, तो जो लार्वा होता है उसके टेल में जो है नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है, तो यूरोकॉर्डेट में नोटोकॉर्ड एम्ब्रायोनिक स्टेज में देखा जाता है, ट्रू। अगर हम लोग बात करते हैं सेफेलोकॉर्डेटा की, सेफेलोकॉर्डेटा में तो हेड टू टेल, हेड से लेके टेल तक नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है and throughout the life present होता है, तो इसका मतलब सेफेलोकॉर्डेटा में भी आपका नोटोकॉर्ड जो है वो प्रेजेंट होगा। अगर हम बात करते हैं वर्टिब्रेटा की, अगर हम बात करते हैं वर्टिब्रेटा की, तो वर्टिब्रेटा में जो एम्ब्रायोनिक स्टेज होता है उसमें नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है। हालांकि बाद में एडल्ट स्टेज में जाके नोटोकॉर्ड रिप्लेस हो जाता है वर्टिब्रल कॉलम से, लेकिन वो अलग बात है, लेकिन यहाँ एम्ब्रायोनिक स्टेज में तो प्रेजेंट होता है। तो यहाँ हमने क्या देखा कि यूरोकॉर्डेटा में भी प्रेजेंट है, सेफालोकॉर्डेटा में भी प्रेजेंट होता है और वर्टिब्रेटा में भी प्रेजेंट होता है। तो क्या इसका आंसर ऑल कॉर्डेट्स नहीं हो जाएगा? ऑब्वियसली बात है हो जाएगा। क्वेश्चन को समझो, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, in which of the following notochord is present in embryonic stage. अगर यही क्वेश्चन घुमा के पूछ दे कि in which of the following notochord is present in, present in only in embryonic stage, present only in embryonic stage, तब हम लोग क्या बोलेंगे? तब हम लोग सम कॉर्डेट्स को टिक करते हैं। क्यों सम कॉर्डेट्स को टिक करते हैं? इसलिए सम कॉर्डेट्स को टिक करते हैं क्योंकि आपका जो यूरोकॉर्डेटा होता है, यूरोकॉर्डेट जो है, यूरोकॉर्डेटा का जो लार्वा है उसमें तो नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है, तो यूरोकॉर्डेटा आ गया। और यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोला गया है, अगर क्वेश्चन को घुमा दे हम लोग तो क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि ओनली इन एम्ब्रायोनिक स्टेज, तो जो प्रोटो सेफालोकॉर्डेटा होगा तो उसमें तो ओनली इन एम्ब्रायोनिक स्टेज नहीं होगा, थ्रू आउट द लाइफ होगा, तो सेफालोकॉर्डेटा, सेफालोकॉर्डेटा नहीं होगा, ये कैंसिल हो जाएगा। बचा वर्टिब्रेटा, तो वर्टिब्रेटा में तो हम सबको पता है कि वर्टिब्रेटा में एम्ब्रायोनिक स्टेज में ही नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है, जैसे एडल्ट हो जाता है नोटोकॉर्ड जो है रिप्लेस्ड हो जाता है वर्टिब्रल कॉलम से, तो ये भी हो जाएगा।
तो ज-, अगर ये क्वेश्चन ये पूछ देता कि in which of the following notochord is present only in embryonic stage, तो आंसर क्या हो जाता? यूरोकॉर्डेटा एंड वर्टिब्रेटा। तो आंसर क्या होता? तो आंसर होता सम कॉर्डेट्स। सम कॉर्डेट्स मतलब यूरोकॉर्डेट्स एंड वर्टिब्रेट्स, सम कॉर्डेट्स। लेकिन यहाँ ये नहीं बोला गया कि ओनली इन एम्ब्रायनिक स्टेज, यहाँ पे क्वेश्चन ये बोला गया है कि इनमें से कौन है जिसके एम्ब्रायनिक स्टेज में नोटोकॉर्ड जो है देखा जाता है। तो यूरोकॉर्डेटा के एम्ब्रियोनिक स्टेज में देखा जाता है, सेफालोकॉर्डेटा के में भी देखा जाता है और वर्टिब्रेटा में भी देखा जाता है। तो यहाँ इसका आंसर हो जाएगा मतलब ऑल कॉर्डेट्स हो जाएगा option 1, that is all chordates. Question को फिर से समझने की कोशिश करो, इस क्वेश्चन में एक बार भी ये नहीं बोला गया notochord is present only in embryonic stage. अगर ये बोल देता ओनली इन एम्ब्रायनिक स्टेज तो इसका आंसर होता यूरोकॉर्डेटा एंड वर्टिब्रेटा। तब हम लोग इसका ऑप्शन टिक करते some chordates, not all chordates. लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन ये बोला गया है कि present in embryonic stage, only जो वर्ड है इसका इस्तेमाल नहीं किया गया है। तो ये सेफाल यूरोकॉर्डेटा के भी एम्ब्रायनिक स्टेज में देखा जाएगा, सेफालो को भी देखा जाएगा, वर्टिब्रेटा के भी देखा जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option 1। At the same time अगर ये बोल दिया जाता ओनली इन एम्ब्रायनिक स्टेज तो हम लोग इसको यूरोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा बोलते हैं। तब हम लोग ऑप्शन 2 को टिक, ऑप्शन 3 को टिक करते सम कॉर्डेट्स, ना कि ऑप्शन 1 को। लेकिन यहाँ इस क्वेश्चन में एक बार भी ये नहीं बोला गया ओनली इन एम्ब्रायनिक स्टेज, इसी वजह से हम लोग किसको टिक कर रहे हैं? इसी वजह से हम लोग ऑप्शन 1 को टिक कर रहे हैं। इस क्वेश्चन को बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें मैं 5 स्टार दे देता हूं। इस क्वेश्चन को अच्छे से अपने कॉपी में नोट कर जरूर कर लेना, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 क्या बोला गया है? Cephalochordata bears notochord all along the body throughout the life. Yes, cephalochordata में जो, अ, नोटोकॉर्ड होता है वो extends from head to tail. अगर आप सेफालोकॉर्डेटा के मेरे नोट में जाएँगे तो नोट में आपको दिखेगा, वहाँ मैंने एक पॉइंट लिखाया था कि in cephalochordates notochord is extends from head to tail, मतलब all along the body throughout the life. True. तो स्टेटमेंट 1 जो है वो करेक्ट है। स्टेटमेंट 1 की अगर हम बात करें तो it is correct, absolutely correct. अब स्टेटमेंट 2 देखते हैं। स्टेटमेंट टू देखते हैं। स्टेटमेंट टू क्या बोला गया, Urochordata bears vertebral column only in tail region. क्या यूरोकॉर्डेटा में वर्टिब्रल कॉलम होता है? क्या यूरोकॉर्डेटा वर्टिब्रेटा के अंदर आता है? यूरोकॉर्डेटा तो प्रोटोकॉर्डेटा के अंदर आता है, तो उसमें क्या होता है, उसमें नोटोकॉर्ड होता है, और नोटोकॉर्ड कहाँ, सिर्फ और सिर्फ लार्वल के टेल में। तो ये vertebral column only in tail region, ये आंसर नहीं होगा। तो स्टेटमेंट टू इज इनकरेक्ट हो जाएगा। स्टेटमेंट टू जो है वो इनकरेक्ट हो जाएगा। तो स्टेटमेंट वन जो है वो करेक्ट है, स्टेटमेंट टू जो है वो इनकरेक्ट है। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन टू, क्या हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन टू। क्लियर है? चलो आज जो जो क्वेश्चन में मैंने स्टार मार्क किया उस क्वेश्चंस को अच्छे से अपने कॉपी में नोट कर लेना, जहां जहां वो टॉपिक आप लिखे हैं कॉपी में, और खास करके क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को जो है वो अच्छे से एक बार समझ में ना आए तो बार बार उसको रिपीटेशन में इस वीडियो को देख के उसको समझने की कोशिश करें, राइट। क्वेश्चन जो पूछा गया है उसके अकॉर्डिंग आंसर करना होता है, राइट। तो आज का डीपीपी यहाँ तक रखते हैं, फिर मिलेंगे कल बोर्ड वर्क में। आ, आ, और तो कुछ है नहीं, बस यही कहूँगा कि डीपीपी को अच्छे से सॉल्व कीजिए। अगर कुछ आपको समझ में ना आए तो इस वीडियो लेक्चर को देखिए, वीडियो सॉल्यूशन को देखिए, तो हो सकता है आपको जो भी आपके डाउट्स है वो क्लियर हो जाए। और आज एसी मेरा जो है बिल्कुल काम नहीं कर रहा अच्छे से, इसी वजह से मुझे पसीना पसीना आ रहा है। कोई बात नहीं, चलो आ, फिर मिलते हैं कल बोर्ड वर्क में। तब तक के लिए wish you all the very best. I hope you like this video. Bye.